एक अभूत पूर्व खोज में खोगल बीदो ने अंत्रिक्ष में एक अध्भूत खोज की है ये एक ऐसा खोज है जिसने खोगल बिग्यान में एक नई तरीके का आउधरना की और अग्रसर किया है जिसे हम अब तक अग्याद थे आधरनी दर्सकों चलिए खोगल बीद द्वारा अंत्रिक्ष की एक अध्भूत खोज के बारे में चर्शा करते है इस साल के अंत्र में खोगल बीदो ने हमारे सुरिय मंडल के सबसे नजदी की ब्लैक होल की खोज की है ये एक बाइनरी सिस्टम का हिस्सा है जिसकी परिकर्मा सुर्य जैसी तारा करता है सुरू में जब खोगल बीदो ने इसे देखा तो सोचा की ये दो खोगल ये पिंडो की एक निमित बाइनरी परमाली है लेकिन जब उन्होंने तारों का गुनों की गौर से अधन किया तो देखा की ये तारे ब्लैक होल की चारो और कैसे घूम रहा है तब उन लोग का पता चला की वहां कुछ तो असामान्य हो रहा है उन लोगों ने इससे पहले कभी एक ब्लैक होल और एकतारे एक बाइनरी सिस्टम में ऐसे बंद होगा कभी नहीं देखा था खगल बीदों का मानना है कि इस खोज ने खगल विज्यान में एक पूरी तरह से नई अवधार्ना की और अग्रसर किया है जिसे हम आप तक नहीं जानते थे तो ये सवाल उठता है कि खगल बीदों ने ये सिस्टम में ब्लैक होल की खोज कैसे की है और ये ब्लैक होल में क्या खास बात है और ये खोज से फिजिक्स और एस्ट्रोनोमी पर क्या असर पर सकता है चलिए जानते है ये अद्भूत खोज गाया मिशन के दुआरा की गई है ये मिशन खोगोल बिग्यान के दुनिया में धेर सारा युगदान दिया है ये मिशन जेम्स वेब और हावल टेली एसकोप जितना लोग पिरिये नहीं है अभी तक गाया के बारे में कोई लोग के लिए अग्यात थी ह लेकिन गाया ने पिछले कुछ बर्सों में खोगोल बिग्यान को पाठे करम को बदल दिया है ये ये यूरपी अंतरिक्ष एजेंसी का एक स्पेस अब्जर्बेटरी है और इससे साल 2013 में लंच किया गया था गाया एस्ट्रोमेटरी माधियम से अकास गांगा में थ्री डा बस्तू का उत्पती और उसका पविश्य के बारे में पता लगाता है किसी भी बस्तूओं को उत्पती अकास गंगा में कई से हुई जानने के लिए गाया और जेम्स वेब टेलियोस्कप अपना अपना इस्थान एक दुसरे से सेर करता है क्योंकि ये दोनों 10 लाख गयान में क्रांती लादी है क्योंकि गया के डाटा से आज तक कई सोध पत्र प्रकासित की गई है लेकिन ये नई डाटा से नई अवधारना खगोल बिल्यान में लिखा जाएगा गया ने अपनी तिसरी डाटा में सुरिय जैसा अनोखी तारा और बिलैक होल एक दूसरे के प्रकारमा करते हुए देखा गया है और इसका नामकरन गाया बी एच वन किया है ये एक बाइनरी सिस्टम है और ये प्रिथमी से पंद्रे साई बर्स दूरी पर इस्थित है इस सिस्टम में के ब्लैक होल एक तराकिय दर्मम्यान वाला ब्लैक होल है और ये ब्लैक होल सुर O, B, A, Y, G, K, अवर M, इसमें सबसे ज़एदा वो परकार के तारे बहुत ज़यदा गरम होता है। इसकी सतहा के तापमान लगबग 30,000 Kel-27 तक होता है। और M टाइप के तारे सबसे ठांडा होता है। इसकी सतहा के तापमान करीब 24 साइट से लेकर 37 Kelvin तक होता है इन तारों के बर्गी करण में G-type के तारे हमारे सुरिय पढ़ता है और इनका तापकरम लगबग 52 से लेकर 6000 Kelvin तक होता है तो खोगोल बीदों ने पता लगाया कि Gaya BH1 सिस्टम में जो तारे है वो G-type के तारे है और इसका सताही तापकरम लगबग 58,50 Kelvin है जो लगबग हमारे सुरिय के 57,58 Kelvin के तापकरम के करीब है बात करें इसकी मास की तो ये सुलर मास की बुराबर है ये तारा हमारा सुरिय की जुड़वा जैसी है एक और अनुखी बात खोगोल बीदों ने नोट की जो आप सुनकर दंग हो जाओगे वो बात ये है कि ये G टाइप के तारे अबर ब्लैक होल अपनी मास एक दुसरे को ट्रांसफर नहीं कर रहा था इसलिए पता चला कि ये एक निस्किरिये ब्लैक होल है जो एक सेरे रेडियेशन का उत्सरजन नहीं करता है जो बैग्यानिकों को इसे खोज करने में और कटिन बना रहा है यहाँ एक प्रस्तना खड़ा होता है कि खोगल बीदों ने कैसे पता लगाया कि ये सिस्टम का केंदरिये बस्तु एक ब्लैक होल है कुछ लोगों का मानना है कि ये डेंस नीट्रोन इस्टार या हुआइट वारप होगा क्योंकि ये दोनों में चमक नहीं होती है और इनको पता लगाना बहुत मुस्किल होता है इसका उतर तारे के कख्च के प्रक्रितिक में नहीं थे खोगल बीदों ने बाइनरी सिस्टम के बारे में दो दिल्चस्प तथे निकाले जब उन्होंने ये तारे का मोशन और अर्बिट का अलोकन किया तब डार्क अबजेक्ट में गुर्तवाकर्शन के खिचाव के कारण से अर्बिटल सेप और अर्बिटल प्रेट में कुछ असर दिखा इस उधारन को इस रिसर्च पेपर में देखें इसकी बाया तर्फ में छो बर्स में आकासों में जी एस्टार की अपेक्षित गति को दिखाया गया है बीच के भाग दरसाता है कि तारे के मोशन अपनी सेंटर मास में रहता है और बेरी सेंटर में पारालक्स बाद उचित गति को हटा दिया जाता है इससे रेडियल भेलोसिटी और एस्ट्रोमेट्री के सहाथा से प्राप्त किया जाता है और अंति मुआला में गया के एस्ट्रोमेट्री सामधान पर तारे को ट्राजेक्ट्री को दरसाता है अब इसका कक्ष High Ecentricity का साथ सपस्ट रुप से अंड़कार है Ecentricity एक मापन है जब एक कक्ष पूर्ण रुप से वृत्खार बनता है तब इसका मापन किया जाता है GA Star का Ecentricity 0.45 है जो हमारे सुरिय मंडल में Pluto की कक्ष से दो गुना है ये तारे की अंड़कार कक्ष ने 185.6 दिनों की परिकर्मा आउधी का खुलासा की है इन आकडों के उपयोग करते हुए बैयानिकों ने गन्ना की है कि सेंट्रल डार्क अबजेक्ट का मास सुरिय से 10 गुना जादा है लेकिन हम इतने निश्चित के साथ कैसे कह सकते हैं क्या ये गन्ना दो लवर मास्क ब्लैक होल 5 नूट्रोन स्टार 10 वाइट ड्वार्प इस्टार 2 सई ब्राउन ड्वार्प के साथ हो सकता है जहां केंदर के सटा में एक stellar mass black hole हो जो सुर्य से 10 गुना हो इसका उतर dynamic stability में है जहां दो से अधिक बस्तुव की उपस्तिती से G star का सिस्टम बनाता है जो dynamic unstable रहता है तो इसे निर्धारित करा जाता है कि ये एक अग्या साथी या एक singular stellar mass black hole या दो compact object की अधिक संभावना वाल black hole होगा एक और दिल्चस्प बात ये है कि G star eccentric orbital में डग मगाना एक चमकदार की तुलना में केवल dark companion डग मगाना की मतरा उत्पन कर सकता है वो भी बस्तुव के बरावर mass पर अंत में बैग्यानिक द्वारा ये black hole सीध हुआ लेकिन यहीं से चीज असमान होने लगती है नया कराप के ध्यान से देखिए इसके बीच में mass of black hole our orbital period star system में लग है अगर किसी जानी हुई binary system जिसमें black hole है उसे इस सिस्टम से compare करे तो इसकी तुलना में Gaia bh1 अलग है इसकी विशेस्ताए ngc3201 के समान है एक पूरी तरह से अलग विकास के साथ एक गोलाकार cluster channel है जो इसे अर्थ हीन बना रहा है अबर ये एक बहुती बड़ी समस्या है क्यूंकि इसका जो isolation form है वो किसी और binary के तरह एस्टेडर binary evolution model नहीं जानता जो इस model पर नालिक उत्पती और गुनों की ब्याख्या कर सकती है तो हर अच्छे बैगानिक खोज की तरह इसने कुछ दिल्चस्प सवाल कड़े किये है हमारे आगे ये सिस्टम के evolution की ब्याख्या करने के लिए खोगोल भी कुछ बिचार परस्तुत किया है पहला बिचार common envelope evolution model है क्योंकि ये black hole का मास सुरिय सब्दस गुना अधिक है तो इसके पहले का जो तारह इस black hole में मिला होगा वो बहुत बड़ा होन चाहिए जीए स्टार की बरतमान कच्छा की तुलना में इसका मतलब यह कि जीए स्टार ने पहले का तारह का गयास का पूरा का पूरा निंगल गया होगा और अंत में बाहर ऊगल दिया होगा ये परिकल्पना दिलचस्पर लगती है लेकिन समस्या यह एक डिक सोलर मास तै ने अतियादिक विशाल ब्लैक होल पूर्वज के गेस जो अंदर था उसको बाहर निकालना साथ ही भविशेबानिक किया जाता है कि जी एस्टार की कक्छा कि आकार कमन इन विलप मोडल के तुला में बहुत ब्यापक होगा अब तक हमारे पास जो बाइनरी इवलोशन मोडल ह इस चुनावती से बहुत दूर है और समस्य ग्रस्त भी है एक और परिकलपना है कि यह शिस्टम एक खुले रूप से स्टार कलस्टर में गतिसिल रूप से बनता होगा जो बाद में गायब हो गया होगा हाला की इसीस्टम के बिकास की ब्याख्या करने वाली सबसे अच्छी परिकलपना टिर्पल स्टार सिस्टम मोडल है ये मोडल में G-Saster सुरु में दो नजिक बरे सितारो के बाईनेरी सिस्टम में ट्रेसरी कमपेनियन करता होगा वो दोनों के इंटर्याक्शन से सुपर जाइंट बनने से रोका जिसके परिमान सवरूप दो लोवर मास्क ब्लैक होल बाइनरी सिस्टम में बना होगा ट्रेसरी जी एस्टार कमपनेन का साथ और और अर्बिट में कुछ छेर खानी मचा होगा यदि ये सिस्टम में जी एस्टार और ब्लैक होल बाइनरी है तो भविश्य में जी एस्टार रेट जाइंट में बदल जाएगा जिसकी परिमान सारूप ब्लैक होल की मास अभी बिरिदी होगा और ये सिस्टम अंत होकर ब्लैक होल बाइनेरी सिस्टम और वाइट ड्वार्प में परिबरतन हो जाएगा लेकिन मान लेजिये कि ये एक टिर्पल अबजेक्ट सिस्टम है जिसमें दो बिलैक होल और एक आंतरिक बाइनेरी है यानि कि बाहर के बाइनेरी के रूप में जी स्टार के साथ ये इबुलिजन के इस्थित्पी में मौर्जर बिलैक होल बाहर के बाइनेरी में बाधा डाल स साथ कई ऐसा बैनेरी सिस्टम है जिसे हम अग्यात है और गाया से भविश्य में जारी होने वाले डेटा से कई और निश्किरिये बिलायक होल की खोज में मदद मिलेगी आधर नियदर सकू आसा करता हूं ये वीडियो आप लोगों का अच्छी लगी होगी अगर अच्छी ल साथ करता है करता है